Hello everyone, welcome to ias point. आज हम यहाँ पे बात करेंगे विज्ञापनों को समझना। इसके फर्स्ट पार्ट में हम कुछ इसके इम्पोर्टेंट कीवर्ड्स थे उनको समझ चुके हैं, और आप में से जिन्होंने भी वो कीवर्ड नोट नहीं किए होंगे तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ आपसे कि आप लोग उसको नोट ज़रूर कर लीजिएगा अपने नोट्स में, ठीक है, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उनसे रिलेटेड यदि कहीं भी हमको कोई भी वर्ड्स मिलते हैं या क्वेश्चन आते हैं, और यदि नहीं भी आते हैं फिर भी एक हम आम पब्लिक भी हैं, कोई पेपर भी नहीं देना, लेकिन वो फिर भी हमको जानना बहुत इम्पोर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि हम जिस देश में रह रहे हैं, एक लोकतांत्रिक देश में रह रहे हैं, यहाँ पे हमको हर एक अधिकार प्राप्त है और उनके बारे में जानना हम सबका अधिकार है और हम सबको जानकारी रखनी भी चाहिए, ठीक है। सो आज अब हम बात करेंगे विज्ञापनों को समझना यानी एडवर्टाइजमेंट के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे ये जो हमारा शीर्षक हो गया विज्ञापनों को समझना, ठीक है। और हाँ, एक क्वेश्चन भी था, शीर्षक शीर्षक क्या होता है? तो शीर्षक यही होता है हमारा कि हम जितना भी इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं उसको बहुत ही कम शब्दों में कुछ ऐसा लिख दें कि दर्शक को या जो भी हमारे पढ़ने वाले हैं उनको ये समझ में आए कि इसके अंतर्गत क्या-क्या बातें की जाने वाली हैं, ठीक है। अब आपको शीर्षक देख के समझ में आ गया कि हम किस बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। पूरा आपको अच्छे तरीके से ही समझ में आ गया कि फोर्थ यूनिट जो हमारी है उसमें हमारा शीर्षक क्या दिया हुआ था, संचार माध्यम और विज्ञापन, ठीक है। यानी कि शीर्षक हमारा क्या दिया हुआ था, संचार माध्यम और विज्ञापन। अब हमको समझ में आ गया कि भैया हमको संचार माध्यमों के बारे में जानकारी इसके अंतर्गत मिलने वाली है और विज्ञापन के बारे में जानकारी हमको मिलने वाली है, ठीक है। तो यही हमारा शीर्षक होता है कि किसी भी चीज़ को जितनी भी हम इसके अंदर जो भी मेंशन किए हैं उसको एक छोटे से वर्ड में कुछ ऐसा लिख दें ताकि जो भी हमारे पढ़ने वाले हैं उनको क्या हो, अच्छे तरीके से समझ में आ जाए या देखने वाले हैं कि इसके अंदर बात क्या की जा रही है, ठीक है। अब ये शीर्षक देख के आपको समझ में आ गया होगा कि अब हम बात कर क्या करने वाले हैं, किसके बारे में बात करने वाले हैं। और कोई भी शीर्षक या टाइटल, शीर्षक को ही टाइटल बोलते हैं, ठीक है। तो आप हमेशा ऐसा देते हो कि उससे रिलेटेड ही हो। जैसे अब हमने यहाँ पे दे दिया विज्ञापनों को समझना, लेकिन उसके अंदर हम दे दिए राष्ट्रपति, ठीक है, हम उसके अंदर पढ़ा, आप उस लिख दिए राष्ट्रपति के बारे में, और यहाँ लिखे हुए हैं विज्ञापनों को समझना। अब आपको ज़रूरत है विज्ञापनों को समझना, ठीक है, यानी विज्ञापन के बारे में जानकारी प्राप्त करना। तो आपने उस टाइटल पे क्लिक किया कि विज्ञापन के बारे में है, तो चलो मैं इस पे क्लिक करके देखता हूँ क्या कैसे लिखा हुआ। लेकिन जब हम वहाँ पे जाते हैं तो हमको तो कुछ और ही मैटर मिलता है, तो उस टाइटल का कोई महत्व तो नहीं रह जाता फिर। तो टाइटल हमको ऐसा देना होता है कि जो भी हमारी सेवा है या जो भी चीज़ें हम लिख रहे हैं या पढ़ रहे हैं उसका एक जो उसी से रिलेटेड छोटे से बहुत ही कम शब्दों में हमको उसका टाइटल तैयार करना पड़ता है या शीर्षक देना पड़ता है, ठीक है। आप हिंदी में भी पढ़ते रहे होगे जब, तो वहाँ पे गद्यांश पद्यांश जो आता है तो उसको हमको शीर्षक लिखना पड़ता था, ठीक है। शीर्षक के बाद उसका सारांश लिखना पड़ता था। तो सारांश का मतलब तो आप उसको थोड़ा ज़्यादा वर्ड में लिख सकते हो कि हम जितना भी चीज़ पढ़े हैं, ठीक है, जितने भी हमारे चैप्टर में हैं वो रियल में मतलब थोड़े से उसको और भी कम वर्डों में कोशिश करेंगे कि इसको थोड़ा सा सारांश बना के, समरी बना के उसका बता दे कि इसमें ये ये बात कही गई है, ठीक है। मेन रूप से इसका कहने का मतलब यही था, बस उतना आप बता दोगे। जैसे अब यहाँ पे हम बात करें, ये हमारा सारांश, ठीक है, यानी कि इसमें हमको बता दिया गया कि हम इसके अंतर्गत ये ये पढ़ेंगे। मैं एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप इतने वर्डों में लिख दोगे कि इस चैप्टर के अंतर्गत हमको इतनी जानकारियाँ प्राप्त हुई हैं या इतनी होने वाली हैं, ठीक है, उसको आप सारांश में लिख दोगे। लेकिन शीर्षक हमारा एक छोटा सा होगा कि हम इस शीर्षक से या ए, मतलब इन्होंने क्या किया कि किस चैप्टर से ले रहे हैं, चैप्टर का नाम वगैरह जो भी होगा उसको हम लिखते हैं। तो शीर्षक का मतलब ही यही होता है कि जो हमारी सेवा है या जो भी हमारे कार्य हैं कर रहे हैं उनको, उसको यदि हम लिखित रूप में पेश करना चाहते हैं, किसी को बोलना चाहते हैं, तो सबसे पहले यदि मैं आपको बोल रही हूँ, ठीक है, तो आपको रिप्रेजेंट कर रही हूँ, वहाँ पे मैं क्या बोलूँगी, डायरेक्ट ऐसे बोलने थोड़ी ना लगूंगी, वहाँ पे बताना पड़ेगा ना मुझे थोड़ा सा शीर्षक कि मैं किस बारे में बोलने वाली हूँ। और जैसे कि आपको पता है हम polity पढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो अब हम बताएंगे ना कि हम polity के बारे में चर्चा करने वाले हैं, तभी तो आप समझोगे कि हाँ polity, जब भी मैं आगे बोलूँगी तो आपको पूरा समझ में आएगा कि हाँ ये polity के बारे में ही बोल रही है, कोई हवा हवाई में नहीं उड़ रही, ठीक है। तो शीर्षक का मतलब क्या हुआ कि जितनी भी अंदर बातें होती हैं उसको हम एक छोटे से शब्दों में, बहुत ही कम शब्दों में अच्छे तरीके से, सटीक तरीके से उसका एक शीर्षक तैयार कर देते हैं, ठीक है। अब हम बात करें यहाँ पे विज्ञापन पे आते हैं, तो विज्ञापनों को समझना में हमने देखा चारों तरफ से हम घिरे रहते विज्ञापन से, टीवी, रेडियो, समाचार, न्यूज़पेपर के माध्यम से जो विज्ञापन होते हैं वो पब्लिश किए जाते हैं। यहाँ पे भी आप देख रहे हो ये सब एडवर्टाइजमेंट ही लगे, ठीक है। ये जो पोस्टर है, किसी मूवी आने वाली है उसका पोस्टर लगा दिया गया। जो भी तेल के जो भी होते हैं हमारे आंवला के हो गए, कोकोनट तेल, जितने भी होते हैं उनके क्या कर दिए जाते हैं, पोस्टर लगा दिए जाते हैं। क्लोजअप के काफ़ी सारे आप देखते हो कि बैनर काफ़ी बड़े-बड़े लगाए रहते हैं दीवारों में। तो इन सारी बातों को हम यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए टॉप टेस्टी दाल, तो यहाँ पे दाल का एक पोस्टर लगाया हुआ है कि मेहमान आते हैं घर में, उनको खाना खिलाते हैं, मतलब कौन सी अच्छी दाल होती है मेहमानों के लिए, टॉप टेस्टी दाल यदि आप खरीदते हो तो मेहमानों की खातिरदारी अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। देन उसके बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे एक सोप का प्रचार किया गया है कि जो भी यदि आप अच्छे तरीके से इस सोप का यूज करते हो तो आपका बच्चा जो मतलब आप अच्छे तरीके से उस बच्चे का ध्यान रख रहे हो, ठीक है, यानी कि show your child you care. तो यदि आप इस सोप का उपयोग करते हो तो उसका अच्छे तरीके से बच्चे का ख्याल रख रहे हो। अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं तो इसमें क्या बात की गई है, विज्ञापन हमारा ध्यान विभिन्न प्रकार के उत्पादों की ओर आकर्षित करते हैं और उनका सकारात्मक वर्णन करते हैं, जिससे हम उन्हें खरीदने में रुचि लेने लगते हैं, ठीक है। यानी कि जो उत्पाद आ गया, ठीक है, अब ये उत्पाद हम पढ़ चुके हैं कि उत्पाद क्या होता है, जो भी हमारा प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है, और जो भी जिसको भी नहीं पता हो वो आप लोग प्लीज़ जाके उधर देख लीजिएगा, फर्स्ट पार्ट देखिएगा, वहाँ पे मैंने अच्छे तरीके से समझाया भी है और लिखाया भी है। तो जब भी ये वर्ड आएंगे तो मैं बार-बार इसको नहीं बता पाऊँगी, ठीक है। तो यहाँ पे बात करें हम, विज्ञापन हमारा क्या है, ध्यान विभिन्न प्रकार के उत्पादों की ओर आकर्षित करते हैं और उनका सकारात्मक वर्णन करते हैं, ठीक है। हम किसी भी एडवर्टाइजमेंट को देते हैं तो हम देखते हैं कि उनका हमेशा पॉजिटिव वर्णन ही किया रहता है, जबकि उतना ज़्यादा ये इफ़ेक्टिव नहीं होते हैं। फिर भी हम क्या करते हैं कि जो भी एडवर्टाइजमेंट करता होते हैं वो उनको इतना अच्छे तरीके से बढ़ा चढ़ा के देते हैं ना कि हम एकदम से अट्रैक्टिव हो जाती है जो भी आम पब्लिक होती है कि चलो एक बार तो इसको ट्राई करके देख ही लेते हैं, जिससे हम क्या करते हैं कि उन्हें खरीदने में रुचि लेने लगते हैं। इस अध्याय में हम ऊपर दिए गए दो विज्ञापनों पर ध्यान केंद्रित कर समझेंगे कि, कि विज्ञापन से क्या होता है और कैसे काम करता है, ठीक है। यानी कि जो हमारा विज्ञापन है उससे क्या होता है और ये काम कैसे करता है। तो यहाँ पे हमने आपको दो ये दोनों ही एग्जाम्पल दिखाए, जो भी एक टॉप टेस्टी दाल की है, एक केयर सोप की है, ठीक है। तो इन दोनों ये जो भी विज्ञापन है इसके बारे में हम बात करें यदि, उसके बाद हम बात करते हैं ब्रांड के नाम और ब्रांड के मूल्यों का निर्माण, ठीक है। आप कहते हो कि मैं ब्रांडेड शूज पहन रहा हूँ, मैं ब्रांडेड कपड़े पहन रहा हूँ, या मैं ब्रांडेड दाल इस्तेमाल कर रहा हूँ, ब्रांडेड साबुन या ब्रांडेड फेस वॉश इस्तेमाल कर रही हूँ या कर रहा हूँ। तो ब्रांड का मतलब क्या होता है, यानी ब्रांड नाम क्यों दिया जाता है और इसका मेन मीनिंग क्या होता है, इसके बारे में यदि हम बात करें तो यहाँ पे क्या बात की गई है, क्या आपने कभी ब्रांड शब्द सुना है? बिल्कुल हम सबने सुना है और यूज भी करते हैं कि नहीं भैया मैं तो ब्रांडेड चीज़ें ही यूज करता हूँ, मैं रद्दी वद्दी चीज़ें नहीं यूज करता हूँ, ठीक है। और बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो बोलते हैं, और यही वर्ड जो मैंने अभी बोला कि हम तो ब्रांडेड जो भी चीज़ें होती हैं उनको ही यूज करते हैं, ये कोई ऐरी गैरी चीज़ें हम यूज नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रांड विज्ञापन ब्रांड निर्मित करने के बारे में ही है, ठीक है। बिल्कुल प्रारंभिक स्तर पर ब्रांडिंग का अर्थ है किसी उत्पाद पर किसी विशेष नाम या चिन्ह का मुहर लगाना, ठीक है। तो इसको आप लिख लीजिएगा, ब्रांडिंग का जो इसका यदि अर्थ की बात करें हम तो किसी उत्पाद पर किसी विशेष नाम या चिन्ह की मुहर लगाना है। एक उत्पाद को बाजार में प्रचलित अन्य उत्पादों से विभिन्न दिखाने के लिए ऐसा किया जाता है, ठीक है। यानी जो भी हमारा एक तो उसको हम क्या करते हैं कि मतलब अच्छे तरीके से उसको बढ़ा चढ़ा के बताने के लिए उसका एक ब्रांड तैयार करते हैं कि कैसे पब्लिक इसके ओर अट्रैक्टिव हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये विज्ञापन जो भी देते हैं उनका ये काम होता है कि वो किस तरीके से क्या करें, एक किसी भी सामान का ब्रांड तैयार करें, ठीक है। आइए अब इन विज्ञापनों को फिर से देखें जो हमारे ऊपर दिए गए हैं। आपके विचार से दाल और साबुन के निर्माताओं ने अपने उत्पादों को विशिष्ट नाम क्यों दिए हैं, ठीक है। जैसे केयर साबुन हो गई और टॉप टेस्टी दाल हो गई, तो ऐसा नाम इन्होंने क्यों दिया है, इसके बारे में यदि हम बात करें तो यहाँ पे देखा गया है कि जो हमारा होता है दालें और सॉरी दालें और दलहन प्राय बाजार में खुले रूप में बिकते हैं, ठीक है। जो भी हमारे दालें होती हैं आप देखते हो कि वो बोरियों में भरे रहते हैं, मतलब उसको अच्छे तरीके से हर एक उसमें लाइन से जमाए रहते हैं, ठीक है। खुले रूप में मिलती है जो बिकते हैं। हम दालों को उनके विभिन्न प्रकारों के नामों से जानते हैं। ये आपकी लाइफ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर, तो प्लीज़ आप लोग ध्यान से ज़रूर सुनिएगा और सबसे ज़्यादा समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी लाइफ से इसको रिलेट करके मतलब पूरा जितना भी है, क्योंकि ये सब हम लोग करते हैं तो आप लोग इसको समझिएगा, क्योंकि दाल भी इस्तेमाल करते हैं और साबुन भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बात की गई है, दालें और दलहन प्रायः बाजार में खुले रूप में बिकते हैं, बिल्कुल सही बात है, बिकते हैं। हम दालों को अनेक विभिन्न प्रकारों के नाम से जानते हैं। अ, कई तरह की दालें होती हैं, जैसे मसूर की दाल हो गई, तुअर की दाल हो गई, उड़द की दाल हो गई, ठीक है, और भी बहुत सारी दालों के नाम होते हैं। ये नाम ब्रांड के नाम नहीं है, ठीक है, यानी कि ये जो नाम है वो ब्रांड के नाम नहीं है कि मसूर की दाल हो गई, तुअर की दाल या जो भी हमारे होती है उड़द की दाल, तो इस नाम को हम क्या कह सकते हैं, ब्रांडेड नेम नहीं कह सकते हैं, ठीक है। जब कोई कंपनी मसूर की दाल लेकर एक पैकेट में बंद करती है, ठीक है, तो उसी दाल को एक विशिष्ट नाम देने की ज़रूरत पड़ती है। ऐसा करने की आवश्यकता इसीलिए है जिससे कि हम विशिष्ट पैकेट वाली दाल और बाजार में बिकने वाली खुली दाल के बीच भ्रमित ना हो जाए, ठीक है। यानी कि ऐसा इसलिए किया जाता है कि जो अब दाल वही है, ठीक है, आप अंतर समझिएगा कि इसमें बात क्या होती है कि दाल तो वही है लेकिन उसी को क्या करते हैं, कोई कंपनी वाले उसको पैकेट में बंद करते हैं, उसका एक विशिष्ट नाम चुनते हैं, ठीक है, और कोई अच्छा खासा नाम जैसे टॉप टेस्टी दाल, यानी कि सबसे टेस्टी दाल कौन सी है जो उस पैकेट में आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, उसका नाम देते हैं। ऐसा करने की आवश्यकता इसलिए पड़ती है, मतलब इसीलिए है जिससे कि हम विशिष्ट पैकेट वाली दाल को क्या करें, बाजार में बिकने वाली खुली दाल से के बीच भ्रमित ना हो जाएं, ठीक है। जो भी पब्लिक है वो क्या करे कि मतलब ये दोनों दालों में अंतर समझे, इसलिए उनको ऐसा किया जाता है।
इसीलिए कंपनी वाले एक नाम निश्चित कर लेते हैं, ठीक है, जैसे टॉप टेस्ट दाल। इस तरह उत्पादों को नाम देना ही क्या कहलाता है, हमारा ब्रांडिंग कहलाता है। अब आपको समझ में आ गया कि ब्रांडिंग क्या होता है। जो भी बाजार में खुले में बिक रही थी दाल, ठीक है, हमने देखा तुअर की दाल हो गई, उड़द की दाल हो गई, बिल्कुल साफ दिख रही है हमको कि ये तुअर की दाल है या उड़द की है या तुर की किसकी है, ठीक है, मसूर की है। लेकिन यदि उसी को पैकेट में बंद कर दिए, थोड़ा सा उसका जो भी क्रीम पॉलिश था कर दिए, ठीक है, मतलब अच्छी खासी दाल रहती है दिखने में वो, तो वहाँ पे उसको कर देते हैं, उसको साफ़ सुथरा करके पैकेट में बंद कर दिए। दाल वही है, ठीक है, जो बाज़ार में बिक रही थी, लेकिन उसको पैकेट में कंपनी वाले ने बंद किया, उसका नाम एक अच्छे तरीके से सोचा कि इसका नाम क्या देना चाहिए और उसका नाम क्या दे दिए उन्होंने, टॉप टेस्ट दाल, ठीक है। यानी कि वो अब मार्केट में उसका हम तुअर की दाल मांगने जा रहे हैं खुले बाज़ार में, लेकिन वहीं पे दोनों में पूरा डिफरेंस हो गया। नहीं, मैं तो टॉप टेस्ट दाल ही इस्तेमाल करता हूँ, बहुत अच्छी होती है, ठीक है, है वही दाल, लेकिन उसका जो है ब्रांड क्या हो गया, काफ़ी उसको बढ़ा चढ़ा दिया गया है कि ये दाल ऐसी होती है वैसी होती है, तो वहाँ पे इसका जो प्राइस है वो भी बढ़ गई और जो इसका मतलब पूरा था इसका प्रोसेस जितना भी लगा, ज़्यादा खर्चा नहीं आया इसमें, लेकिन हमारी जो जेब का ज़्यादा खर्चा हो गया, ठीक है, क्योंकि हम वहाँ पे ब्रांडिंग चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अब हम बात करें, ऐसी ही कहानी साबुन की भी है। जो हमने सोप का देखा, केयर सोप थी, तो यहाँ पे क्या है कि आज बाज़ार में बहुत से साबुन बिकते हैं, मार्केट में कई तरह के साबुन मिल जाएंगे, लक्स हो गया, पियर्स हो गया, डव हो गया, मतलब आप उसका एडवर्टाइजमेंट भी देखते हो कि एक तरफ डव लगाया, एक तरफ अदर सोप लगाया, तो इधर की जो हमारी स्किन थी ग्लो कर रही है, ठीक है, यानी कि अब वो क्या ग्लो कर रही है मुझे तो कुछ समझ में नहीं आता, बट मतलब वो ऐसा उसका एडवर्टाइजमेंट देते हैं और ताकि पब्लिक क्या हो, अट्रैक्टिव हो उससे और उसको ख़रीदे, ठीक है। तो ऐसी कहानी साबुन की भी है। आज बाज़ार में बहुत से साबुन बिकते हैं, बड़े कस्बों व शहरों में अब हम सिर्फ साबुन नहीं कहते वरन उसको बनाने वाली विभिन्न कंपनियों का नाम लेते हैं, ठीक है। क्या आप कभी कहते हो कि मैं साबुन लगा रहा हूँ? नहीं, ऐसा नहीं होता, मैं लक्स लगा रहा हूँ, ठीक है, मैं या तो बोले डव यूज करती हूँ या और भी जितने भी साबुन के नाम होते हैं बहुत सारे होते हैं वो यूज करते हैं, ठीक है। वरन उसको बनाने वाली कंपनी के नाम से हम यूज करते हैं। बाज़ार में अनेक प्रकार के साबुन उपलब्ध होने के कारण कंपनी को अपने साबुन को एक अलग और विशिष्ट नाम देना होगा, ठीक है। यानी कि आप मार्केट में बहुत सारे साबुन उपलब्ध हैं, तो जिस भी कंपनी को अपना मार्केट प्राइस बढ़ाना है, ठीक है, तो उसमें वो क्या करेगा, एक उसका विशिष्ट नाम सोचेगा क्या रखना चाहिए और क्या करना चाहिए, ऐसा करके वे एक ब्रांड का साबुन उपलब्ध करा देते हैं, ठीक है। यानी कि जब वो सोचते हैं, समझते हैं कि मेरी मार्केट प्राइस कैसे बढ़े किसी भी अदर, क्योंकि पूरा कंपटीशन का ज़माना है, ठीक है, हर एक फील्ड में चाहे वो व्यापार में हो, चाहे वो पढ़ाई में हो, चाहे फिर वो किसी भी चीज़ में हो। आप जितना अच्छा करोगे आप उतना आगे बढ़ोगे, जितना आप दिमाग खर्च करोगे उतना ही आपकी क्या होगी, पदोन्नति होगी या प्रोन्नति होगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि इन्होंने क्या किया, मतलब अपने साबुन का ब्रांड बढ़ा दिया अच्छा खासा कि केयर सोप इसका ऐसे ऐसे होता है, आप बच्चे को लगाते हो, जैसे जॉनसन्स बेबी का आता है कि यदि बच्चे को ये इस्तेमाल किया जाए तो बच्चे काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो करते हैं या जो भी है उनका फ़ायदा करता है उनके लिए, ठीक है। तो वो उसको सभी जितने भी, मुझे नहीं लगता कि जिसके भी छोटे घर में बच्चे होंगे वो ये सब चीज़ें ना यूज करते हो, ठीक है, क्योंकि हर एक को चिंता रहती है, हर एक पेरेंट्स को कि हम कितने अच्छे तरीके से अपने बच्चों की केयर करें। तो वो जो भी देखते हैं कि मतलब वो इसमें इतने इतने गुण हैं तो मुझे ये लेना चाहिए, और वो लेने की कोशिश भी करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करें, केवल उत्पाद का नाम हमें उसे खरीदने के लिए प्रेरित नहीं कर सकता, ठीक है। यानी कि टॉप टेस्टी दाल इतना कह के हम मतलब नहीं खरीद सकते कि बस उसने टॉप टेस्टी दाल लिख दिया तो हम सोचे कि चलो ये ब्रांडेड चीज़ें खरीद लेते हैं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि केवल जो भी हमारे प्रोडक्ट का नाम होता है तो उसे खरीदने के लिए क्या है, किसी को भी प्रेरित नहीं कर सकता है। साबुन और दाल के निर्माताओं को हमें आश्वस्त करना होगा कि उनका साबुन और दाल बाजार में उपलब्ध अन्य साबुनों और दालों से बेहतर है, ठीक है। यानी कि जितने भी मतलब ये होते हैं, आप जब भी कभी, क्या आपने, मुझे तो नहीं लगता किसी ने पढ़ा होगा, लेकिन आप लोग देखिएगा जब उसका पैकेट आता है, सब पैकेट में ही हर चीज़ पैक रहती है, ठीक है, चाहे वो सोप हो आपकी, चाहे दाल हो। दाल तो आप खुली भी ले सकते हो, लेकिन पैकेट वाली भी, क्योंकि ब्रांडेड चीज़ें लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। वहाँ पे आप उसको देखिएगा, किसी भी चीज़ की आप एक चिप्स की भी पैकेट ले रहे हो ना, तो उसकी कभी ट्राई करिएगा पूरा जितना लिखा हुआ है पढ़ने की, ठीक है, क्योंकि उसमें को, कोई भी फालतू चीज़ नहीं लिखी होती है, उसमें हर एक चीज़ लिखा होता है कि हमने क्या-क्या चीज़ें इसमें इस्तेमाल की हैं और कितने परसेंट मात्रा में की है, ठीक है, यानी कितनी मात्रा किस चीज़ की हमने लिया है साबुन बनाने में जो जो भी लगता है, तो उसमें वो पूरा लिखा रहेगा कि हमने क्या चीज़ें कितनी ली है। और जो भी चिप्स बनाने में कि हमने हल्दी तेल जो भी इस्तेमाल किया, वो सारी चीज़ें उस पैकेट में लिखी रहती है। पैकेट का एम आर पी लिखा रहता है पूरा, उसका क्यू आर कोड लिखा पूरा आपको दिखेगा, उसके नीचे भी जो कंपनी का नाम होगा वो सब दिखेगा। तो कभी नहीं, आज ही आप कोशिश करिएगा, ठीक है। यदि आपके घर में किसी का भी पैकेट मिल जाए तो उसको उस पैकेट को जितना भी लिखा हुआ उसके आगे पीछे चारों तरफ ज़रूर पढ़िएगा। और यहाँ पे आप जब उसको पढ़ोगे तो आपको उस पैकेट से भी बहुत सारी जानकारियाँ मिल सकती हैं, ठीक है। अभी आपने पैकेट में देखा होगा, किसी भी जो हमारा पैकेट आता है तो वहाँ पे ऐसे ऐसे कुछ लाइन लाइनिंग बनी रहती है, ठीक है।
बिल्कुल आ, आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया होगा, आज देखना हर एक पैकेट में उसका क्यूआर कोड होता है। ये पूरा उसका मतलब उसके अंदर की यदि आप स्कैन करके किसी भी मोबाइल फ़ोन में या कहीं पे भी जो आप स्कैनर होता है उससे स्कैन करके यदि आप देखोगे तो उसके अंदर की पूरी जानकारी इसमें दी रहती है, ठीक है। आप NCERT की बुक ही खोलते हो, बुक में भी उसका कुछ ऐसे करके मतलब वो ऐसे ऐसे करके पूरा वो गोले में सर्किल मतलब ऐसे आ, दिया होगा वर्ग में ऐसे पूरा, ठीक है, पूरा मतलब थोड़ा थोड़ा उसमें जगह रहती है, आ, ब्लैक कलर का होता है। आप जब उसको स्कैन करते हो वो क्यूआर कोड कहलाता है। उसको जब आप स्कैन करते हो तो NCERT के बारे में जो भी उसका होता है वो जानकारी बताता है, ठीक है। यानी कि ये क्यूआर कोड आपको लगता होगा यदि कि ये जगह भरने के लिए किया गया है, हर एक चीज़ का मतलब होता है, ठीक है। यहाँ पे अभी हम पढ़ेंगे तो समझेंगे, लेकिन प्लीज़ आप लोगों को जो मैं बता रही हूँ कि आज जब पैकेट किसी का भी जो जो भी हो आपका, चाहे सोप का हो, चाहे चिप्स का हो, चाहे अदर कोई भी मतलब चीज़ का पैकेट हो आपके घर में, तो उसको ज़रूर आप अभी जब क्लास मेरी देख रहे होंगे उसके तुरंत बाद ही आप ट्राई करोगे, ठीक है। क्या-क्या चीज़ें लिखी हुई हैं, एक भी चीज़ नहीं छोड़ना आपको, उसमें हर एक चीज़ को पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे यदि आगे देखते हैं तो क्या होता है कि यहीं पर विज्ञापन की भूमिका आती है। जो भी विज्ञापन निर्माताओं को क्या करना होता है, पब्लिक को आश्वस्त करने के लिए उसकी कुछ विशेषताएं बतानी पड़ती हैं। यहीं पर क्या होता है कि विज्ञापनों की भूमिका आती है। हमें विज्ञापित उत्पाद के प्रति आश्वस्त करने में और उसे खरीदने के लिए प्रेरित करने में विज्ञापन की भूमिका निर्णायक होती है, ठीक है। यानी कि एडवर्टाइजमेंट की जो भूमिका होती है वो बहुत निर्णायक होती है। और किसके लिए होती है, हमको आश्वस्त करने के लिए। आश्वस्त का मतलब कि हमको भरोसा दिलाने के लिए कि जो मैं प्रोडक्ट दे रहा हूँ उसमें जितना मैं इसका शीर्षक दिया हूँ कि ये ऐसी ऐसी है या इसका जो भी टाइटल है उसके अनुरूप ही ये हंड्रेड परसेंट कारगर है, ठीक है। यानी कि यदि मैं डव साबुन आपको दे रहा हूँ तो डव साबुन यानी आपके स्किन को जो भी है मॉइस्चराइज करेगी, ऐसा भी इसका मतलब प्रॉफिट होगा, या कि आप उसको स्किन को सॉफ्ट करने के लिए ले रहे हो, लेकिन डव साबुन लगाने से आपकी स्किन और जो ड्राई हो रही है तो उससे फिर क्या होगा, हम एक ही बार खरीदेंगे ना, दोबारा तो उस प्रोडक्ट की तरफ देखेंगे भी नहीं पलट के। इसलिए उनको क्या करना पड़ता है, आश्वस्त भी करना पड़ता है लोगों को, यानी भरोसा दिलाना पड़ता है, ठीक है। और आप जो भी ब्रांडेड चीज़ें होती हैं तो कहीं ना कहीं उनमें, क्योंकि उनको एक बार व्यापार नहीं करना है, इसलिए वो क्या करते हैं, ब्रांडेड चीज़ों का नाम ही ऐसे देते हैं, कपड़े ही ब्रांडेड होते हैं। तो जो ब्रांडेड कपड़े होते हैं ना तो उनका कलर जाता है जल्दी और मतलब ज़्यादा टिकाऊ भी होते हैं, ठीक है। पैसा थोड़ा ज़्यादा लगता है, थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा लगता है, तो पैसा तो ज़्यादा लगता है। अभी हम जब मार्केट पढ़ेंगे वहाँ पे समझेंगे, पैसा तो ज़्यादा आपका लगता है लेकिन ज़्यादा अंतर नहीं है। मैं ये नहीं कहती ज़्यादा अंतर होता है, बट कुछ खास अंतर होता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें किसी ब्रांड को विकसित करने का काम उत्पाद को नाम देने पर ही समाप्त नहीं हो जाता, ठीक है। यदि किसी, अभी हम ब्रांड के बारे में समझ रहे हैं, ठीक है, तो किसी ब्रांड को विकसित करने का काम उत्पाद को नाम देने पर ही समाप्त नहीं हो जाता है। एग्जाम्पल के लिए यदि हम बात करें, जैसे ही टॉप टेस्ट दाल बिकना शुरू हुई, ठीक है, यानी कि जो भी हमने इसका नाम क्या दिया, तुअर या मसूर की दाल को नाम दे दिया टॉप टेस्ट दाल, ठीक है, ये बिकना शुरू हो गई मार्केट में, अच्छा खासा इसका मार्केट प्राइस बढ़ रहा है। एक अन्य कंपनी बाजार में पैकेट बंद दालों को बेस्ट टेस्ट दाल के नाम से बेचने का निर्णय लेती है, ठीक है, यानी दूसरी कंपनी वहीं पे क्या कर रही है कि टॉप टेस्ट से उसने क्या कर दिया कि बेस्ट टेस्ट दाल कर दिया, ठीक है, के नाम से बेचने का निर्णय लिया। इस प्रकार से अब बाजार में दो प्रकार के ब्रांड की दालें हो गई, ठीक है। दोनों कंपनियों की ज़बरदस्त इच्छा होती है कि आप उनकी ही दाल खरीदें। बिल्कुल आ, हमारी भी इच्छा होगी कि आप हमारा भी प्रोडक्ट लें और आप भी यदि कुछ कर रहे हैं आपकी भी इच्छा होगी कि कोई आपका भी प्रोडक्ट ले, ठीक है, यानी दोनों ही इतनी मेहनत कर रहे हैं तो दोनों का ही तो बिल्कुल वो बेचने के लिए ही कर रहे हैं कि मार्केट प्राइस बढ़े हमारी दालों का या जो भी हमारा प्रोडक्ट है उसका मार्केट प्राइस बढ़े, ठीक है, तो दोनों ही कोशिश करेंगे। अब दोनों ने ही दाल का नाम क्या दिया कि टॉप टॉप टेस्ट दाल और बेस्ट दाल, ठीक है। अब यहाँ पे नाम का सिर्फ थोड़ा सा डिफरेंस है। अब जो भी आम पब्लिक होगी अब उसको थोड़ा सा और अलग तरीके से यदि ये लोग एक्सप्लेन करते हैं कि इसमें टॉप टेस्ट में क्या है और बेस्ट टेस्ट में क्या है, तब तो पब्लिक फिर उन दोनों को पहचान पाएगी, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो उपभोक्ता होता है, उपभोक्ता का मतलब जो भी हम लोग खरीदार होते हैं, तो ऐसे में उपभोक्ता भ्रमित हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि वे टॉप टेस्ट दाल और बेस्ट दाल का अंतर नहीं जानते। निर्माता द्वारा ग्राहक को विशिष्ट ब्रांड की ब्रांड की दाल खरीदने के लिए प्रेरित करने के लिए कारण बताना होता है, ठीक है। जो भी दुकानदार होता है या जो भी उसका निर्माता हुआ वो क्या करेगा कि ग्राहक को जब भी देगा उसको क्या करेगा, उनके जो कुछ विशेष गुण हैं उनको बताएगा, ठीक है, कि यदि आप, आप टॉप टेस्ट दाल लेते हो तो इसमें ज़्यादा अच्छे गुण हैं, या बेस्ट दाल लेते हो तो है तो उसी तरह लेकिन थोड़ा कम इसमें वो है, ठीक है। यानी दोनों ही बताना पड़ेगा। आप मार्केट में भी जाते हो, जब भी कोई किराना का सामान लेने जाते हो या कोई चीज़ें लेने जाते हो, यदि दोनों का नाम सिमिलर होता है, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, तो वहाँ पे जब आप पूछते हो तो वो क्या बताते हैं कि मैडम आप यहाँ पे इसकी जो ये टॉप टेस्ट दाल है ये काफ़ी बेटर है, ठीक है, तो इसका थोड़ा प्राइस ज़्यादा है और ये जो बेस्ट टेस्ट दाल है ये थोड़ा इससे लो क्वालिटी की है, है उसी तरह की, मतलब वो कुछ ऐसा बताते हैं, है उसी तरह की, लेकिन थोड़ा सा इसका क्या है प्राइस कम है। अब वहाँ पे आप लोग क्या करोगे कि अपनी जो भी आपकी आय होगी उसके अनुसार से, या कि आप अपने टेस्ट के अनुसार से फिर क्या करोगे कि वहाँ पे चीज़ें खरीदोगे। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूँ कि जो भी हमारे मार्केट में होता है या आम पब्लिक के बीच में होता प्रतिस्पर्धा होती है, वो किस बात की होती है कि यदि हम कहीं एक ठेले से दाल खरीद रहे हैं तो हम अपने आप को गरीब समझते हैं, ठीक है। यानी ये सामने वाला भी समझता है कि ये बिल्कुल मतलब इसके पास कुछ भी नहीं है, इसलिए ये यहाँ से दाल खरीद रहा। क्या एक पैसे वाले इंसान को कभी आपने ठेले में खड़े होके कोई कपड़े खरीदते हुए देखा है? बिल्कुल नहीं देखे होंगे, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे उनकी जो छवि है वो कहीं ना कहीं फिर क्या होती है पब्लिक के सामने घटने लगती है कि अरे इनके पास तो लगता है ये दिखावटी कर रहे हैं, यानी कि पैसा वैसा कुछ नहीं है, ये ठेले में तो कपड़े खरीदने आ रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पे कुछ तो नाम के लिए ऐसी चीज़ें करते हैं कि हमारी थोड़ा सा मतलब इज्जत जो रुतबा है वो बना रहे कि चाहे दाल कितनी भी महँगी मिले, स्वाद कुछ भी हो, मुझे तो लेना वही ब्रांडेड दाल ही है जो ज़्यादा महँगी हो, ठीक है। तो वहाँ पे फिर वो क्या करते हैं कि ज़्यादा महँगी वाली दाल, यानी कि हम जब उनके द्वारा विशेषताएँ बताई जाती हैं कि इसमें थोड़ा सा ही अंतर है, ठीक है, दुकानदार ऐसा नहीं कि पूरा भ्रमित कर देते हैं, उसको बताते हैं, तो वहाँ पे हम क्या करते हैं कि नहीं भैया मुझे जो सबसे अच्छी है, प्राइस कुछ भी हो आप उसी को दो, ठीक है। उसके बाद अब हम बात करते हैं, केवल दाल को नाम देना दे देना बिक्री में सहायक नहीं होता है, इसलिए विज्ञापनदाता अपने ब्रांड की वस्तुओं की विशेषताओं का दावा करते हैं। इस तरह से वे अपने उत्पादों को दूसरे उत्पादों से अलग बताते हैं, ठीक है। यानी जो मैंने अभी आपको बताया कि वो लोग क्या करते हैं, मतलब ज़्यादा उसका हाई लेवल में बताना चाहते हैं कि ये जो दाल है काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बेटर तरीके से है, तो आप इसको यदि लेते हो तो काफ़ी अच्छी आपको खाने में भी लगेगी, टेस्ट भी अच्छा होता है इसका। तो दोनों ही अपनी अपनी, कोई भी नहीं बताता है कि मेरा सामान गंदा है, ठीक है। कितना भी गंदा सामान हो वो यही कहेगा मैडम एक बार टेस्ट करके तो देखिए, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है हमारा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं आगे, यहाँ पे यदि देखें तो इसमें क्या बात की गई है, विभिन्न भिन्न बताने की चेष्टा करते हैं। निम्नलिखित अंश में देखिए कि यह दो दालों के किस प्रकार होता है, मतलब दो दालों में किस प्रकार होता है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हम बात करते हैं तो उपयुक्त विज्ञापनों से आप देख सकते हैं कि दोनों दाल वाले अलग-अलग प्रकार की बातें कर रहे हैं, ठीक है। जो भी दोनों दाल वाले हैं वो क्या कर रहे हैं, अलग-अलग प्रकार की बातें कर रहे हैं। टॉप टेस्ट दाल अतिथि सत्कार की हमारी सामाजिक परंपरा का सहारा ले रही है, ठीक है। यानी कि जो टॉप टेस्ट दाल है वो क्या कर रही है, अतिथि संस्कार की हमारी मतलब सत्कार की कि कोई भी गेस्ट आते हैं उनका स्वागत कैसे किया जाता है। यदि आप टॉप टेस्ट दाल लेते हो तो बहुत अच्छे तरीके से उनका स्वागत कर सकते हो, ठीक है। और बेस्ट दाल क्या कर रही है, बच्चों के स्वास्थ्य का ख्याल रखने और उन्हें अच्छी चीज़ें खिलाने की हमारी चिंता को उभार रही है, ठीक है। यानी दोनों ने ही हम, हमें क्या किया, इमोशनली ब्लैकमेल आम पब्लिक को। वो कैसे किया कि उन्होंने टॉप टेस्ट वाले क्या बताया कि यदि आप दाल लेते हो टॉप टेस्ट दाल, वहाँ पे आप जो हम टीवी में प्रचार देखते हैं या अभी मैंने दिखाया कि वहाँ पे एक लेडीज़ जो थी वो क्या कर रही थी, यहाँ पे वन मिनट आप देखिए, ये जो है यहाँ पे खाना परोस रही है, ठीक है। अब यहाँ पे अतिथि जी आए हुए हैं और यदि आप क्या करते हो कि वहाँ पे अपने गेस्ट को यही दाल खिलाते हो टॉप टेस्ट दाल, तो वो काफ़ी खुश हो जाएंगे और उनको लगेगा कि वहाँ पे बहुत अच्छा स्वागत हुआ हमारा, बहुत अच्छा खाने को मिलता है, ठीक है। तो यानी कि अब हम सोचेंगे कि यदि हम टॉप टेस्ट दाल नहीं लेते हो तो कहीं ना कहीं हम अतिथियों का स्वागत सत्कार करने में कमी कर रहे हैं, ठीक है। और वहीं पे जो बेस्ट दाल है वो क्या बता रहा है कि यदि आप इसको नहीं लेते हो तो बच्चों की देखभाल में कहीं ना कहीं आप लोग क्या कर रहे हो, उसमें कमी कर रहे हो, ठीक है। यानी कि आपके द्वारा उसमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कमी लाई जा रही है। तो दोनों ने ही क्या किया कि मतलब हमको कैसे, क्योंकि उनका मेन उद्देश्य होता है कि पब्लिक को कैसे आकर्षित किया जाए, ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो यहाँ पे बात करें अतिथियों का सत्कार करना और बच्चों को पोषण युक्त आहार देना जैसे मूल्यों का उपयोग ब्रांड का मूल्य बढ़ाने के लिए किया जाता है, ठीक है। ब्रांड मूल्य को हम तक पहुंचाने के लिए दृश्यों और शब्दों के द्वारा हमारे मन को अच्छी लगने वाली छवियां निर्मित की जाती हैं। यानी कि हमारा जो भी ये ब्रांड मूल्य बढ़ाने के लिए ब्रांड का नाम दे दिया हमने, उसके अंदर की जो भी हमारी क्वालिटी थी उसको बता दिया, लेकिन उसके बाद भी हमने क्या किया कि थोड़ा सा उसकी पिक्चर क्रिएट की कि कैसे इसमें से और इमोशनली आदमी अटैच हो सकता है किसी भी चीज़ से, क्योंकि दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि कोई भी नहीं चाहता कि किसी के गेस्ट नाराज़ होके जाएं और वो यहाँ की बुराई करें, और कोई भी नहीं चाहता कि हमारा बच्चा जो है वो अस्वस्थ रहे या किसी कारणवश हमारी वजह से उसको कोई प्रॉब्लम्स हो, ठीक है। तो इसलिए वो क्या करते हैं, इनको लेने की कोशिश करते हैं। उसके बाद अब हम बात करें यहाँ पे थोड़ा सा आप ब्रांड ये समझ लीजिए कि कब से आया था। तो यहाँ पे क्या हुआ था, ब्रांडिंग या दागना, ठीक है। दरअसल क्या हुआ था कि पशुपालन की जरूरत से उभरा हुआ शब्द है। अलग-अलग मालिकों के पशु चारागाहों के में एक साथ चारा चरा चरा करते थे, ठीक है। यानी जितने भी पशु हैं तो वो पहले के ज़माने में, प्राचीन काल की आप हिस्ट्री पढ़ते होगे तो पशुओं को दागने की या घोड़ों को दागने की प्रथा चलवाई गई थी। आई थिंक बलबन के द्वारा चलवाई गई थी शायद, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है।
तो वहाँ पे इसीलिए चलवाया गया था ताकि क्या हो, इनको अलग से पहचाना जा सके, ठीक है, कि ये हमारे घोड़े हैं या हमारे पशु हैं। तो इसमें यही बताया जा रहा है कि ब्रांड का कब से प्रचलन हुआ है। तो यहाँ पे पहले पशुओं को दागने की, क्योंकि सब इकट्ठे चरते थे और वहाँ पे पहचानना फिर मुश्किल हो जाता था और उन्हें पहचानने की समस्या पैदा हो जाती थी। मालिकों ने क्या किया कि इस दिक्कत का हल निकाला। वे गर्म लोहे की मदद से अपने पशुओं पर अपना खास चिन्ह दागने लगे, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, ब्रांडिंग कहा गया। वो जो भी गर्म लोहे से पशुओं के जो भी शरीर में एक मतलब पूरा उसको दाग देते थे, ठीक है, यानी उसका चिन्ह बना देते थे ताकि हर एक के पशु जो भी पशु हैं वो क्या हो, पहचान में आ जाए, ठीक है, और कोई भी इधर उधर ना जाए। तो यहाँ पे हमने देखा। अब उसके बाद हम बात करें आगे की, तो अब बात करेंगे ब्रांड के मूल्य और सामाजिक मूल्य के बारे में, ठीक है। लेकिन इसको अब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि अब इसको थोड़ा और अच्छे से डिटेल से समझाना पड़ेगा, क्योंकि ये हमारे लाइफ के लिए भी इम्पोर्टेंट है और हर एक चीज़ हम जो चीज़ें खरीदते हैं उसमें कहाँ मात खाते हैं, कहाँ धोखा खाते हैं, ये सब बातें हम इनमें समझेंगे, ठीक है। कि ब्रांडिंग चीज़ हम ले लेते हैं, लेकिन क्या वो रियल में ब्रांड होती है या बस ऐसे ही होती है कि पैसा तो खर्च हो गया, लेकिन उसका जो भी उसका मेन शीर्षक था कि इसमें आपको ये मिलेगा, लेकिन हमको वो नहीं मिल रहा, ठीक है। तो फिर उसमें क्या कैसे होता है, इन सारी बातों को भी हम पूरे चैप्टर में ही समझेंगे। यानी कि जो हमारा यूनिट फोर है और यूनिट फाइव है, दोनों में ही बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। एक में मार्केट है, उसमें भी हम समझेंगे कि मार्केट में क्या कैसे होता है। और यदि आपको भी मार्केटिंग करनी होगी तो खैर इतने से तो नहीं होगा, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, बट थोड़ा बहुत आपको नॉलेज भी मिल सकती है, ठीक है। और जब भी आप एक प्रशासनिक अधिकारी बनते हो, वहाँ भी आप क्या कर सकते हो, आपको ये सारी बातें पहचान में आएंगी। और प्लीज़ मैंने जो बोला है उस पर आप ज़रूर गौर कीजिएगा और देखने की ज़रूर पैकेट जितने भी हों घर में आपके, तो उनको पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। और हाँ, थोड़ा सा एक और काम कीजिएगा कि जो भी पैकेट होगा, तो यदि सोप का पैकेट है, ठीक है, तो यदि दो सोप है, ठीक है, जैसे हो गया लक्स हो गया या लाइफ बॉय हो गया, ठीक है, तो दोनों का ही लीजिएगा आप, या कोई फेस वॉश का ले रहे हैं या कोई जो भी हमारे चिप्स वगैरह की पैकेट आती हैं, तो इनको ले रहे हैं तो मतलब हो गई, चिप्स की हो गई, इनकी पैकेट को आप देखने की कोशिश कीजिएगा और थोड़ा ये भी कंपेयर करिएगा कि इनमें क्या सिमिलर मिल रहा कुछ चीज़ें, ठीक है। और प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोग कि किसने किसने ये चीज़ें देखी हैं, ठीक है। और पढ़िएगा, वहाँ पे एक बार इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछ लिया गया था, एक मुझे नाम नहीं याद रहा उन मैडम का, आ, कोई मुस्लिम मैडम थी, तो उन्होंने बताया था कि वो क्या था, मतलब चिप्स के पैकेट से उनके क्यूआर कोड के बारे में पूछ लिया गया था उनसे, ठीक है। इंटरव्यू का क्वेश्चन था ये, उनसे पूछा गया था कि उसमें ये इसका जो मतलब होता है, वो जो उसमें दिया रहता है क्या मतलब होता है, तो उन्होंने लक बाई चांस वो पढ़ ली थी, ठीक है। यानी कि वो बता रही थी कि मैं ऐसे पैकेट देख रही थी और मैंने पढ़ लिया था और वही क्वेश्चन मेरे से इंटरव्यू में आ गया। इसीलिए हम एक प्रशासनिक अधिकारी बन रहे हैं और वहाँ पे कोई लिमिट नहीं, क्या पूछा जा सकता है क्या नहीं पूछा जा सकता है। तो आप लोग हर एक चीज़ को यानी थोड़ा उसका जो भी हम चीज़ें देखते हैं ना, उसको थोड़ा अलग तरीके से, अलग नज़रिए से देखना चाहिए कि आखिर ये चीज़ ऐसी है तो क्यों है, ठीक है। यानी कि इसके बारे में और क्या जानकारी हो सकती है, क्या क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, ये सारी बातें हमको क्या करनी चाहिए, उनसे रिलेटेड पहचाननी चाहिए कि कोई भी पैकेट आ रहा है, कोई भी बाटल है, जो भी चीज़ें हम लाइफ में यूज करते हैं तो वो सारी चीज़ें हमारे आसपास जो हो रहा है उन पे ज़रूर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। अब ऐसा नहीं है, एक बार क्या हुआ था कि जब मैंने बोला कि मुझे इसकी UPSC की प्रिपरेशन करनी है, तो मेरी दी ने बोला कि मतलब क्या करना पड़ेगा, उसमें एक पत्थर कैसे निकलता है इसके बारे में भी जानकारी रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो थोड़ा मैं इतना ज़्यादा हेजिटेट हो गई थी कि यार मतलब पत्थर कैसे निकलता है, मुझे कैसे पता चलेगा कि कैसे निकलता है, ठीक है, और ये पत्थर बनता कैसे है। तो मैंने कहा यार मुझे परेशान मत करो तुम कि मतलब मैं छोड़ दूँ इसको करना। फिर उसके बाद मुझे धीरे-धीरे पता चला कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है कि मतलब हमको बिल्कुल पूरा इसके डीप में जाना है। बस इतना होता है कि थोड़ा-सा हम हर एक चीज़ के बारे में एक आम इंसान से थोड़ा एक्टिव रहें, ठीक है, कि किसी भी चीज़ को हम ऐसे ही देख के अंधविश्वास ना कर लें कि जो सामने वाला बोल रहा है वो सही होगा, ठीक है। थोड़ा सा हम भी उसमें सर्च करने की कोशिश करें कि क्या कैसे होता है। इसलिए इतना टफ नहीं है कि आप लोग बिल्कुल परेशान हो जाओ, वही पत्थर वाली बात कि कैसे निकलता, बनता कैसे है, तो वो सब बातें ठीक है, हम जियोग्राफी में पढ़ते हैं हालांकि कि क्या कैसे उसकी प्रोसेस होती है, लेकिन फिर भी जब मैंने सुना था, सच बताऊँ तो मुझे तो बहुत लग रहा था मैं पागल हो जाऊँगी, मेरे से नहीं होगा अब ये। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है, हम सबको क्या है थोड़ा सा अपना मतलब पूरा माइंड खुला रखना चाहिए। मेरा कहने का मतलब ये है कि जब भी हम कोई चीज़ें पढ़ें या समझें तो उसके बारे में थोड़ा सा हम एक अलग इंसान के मतलब जितने भी आम पब्लिक है उससे थोड़ा हट के सोचें, ठीक है। कि सबने देखा कि एडवर्टाइजमेंट में एक लड़की दिखाया जा रहा, क्लोजअप में दिखाया जा रहा कि एक लड़की एक लड़का, ठीक है, अब वो उन दोनों को दिखाया जा रहा है कि यदि आप अच्छे से ब्रश करते हो तो क्या होगा, लेकिन उसमें क्या और कुछ खास बात है, क्या बढ़ा चढ़ा के की जा रही है, थोड़ा उसके बारे में भी हम लोगों को एक्स्ट्रा समझना चाहिए, ठीक है। मेरे कहने का मतलब बस यही था। सो आई होप कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। और UPSC से इजी कुछ नहीं होता है, ये बात आप गांठ बांध लो। और आप चाहो तो एक साल से डेढ़ साल के अंदर आसानी से कर सकते हो। और यदि आप ऐसे ही सच्चाई से पढ़ते रहे, और मुझे लगता है कि आप में से कई सारे बच्चे जो हैं वो रेगुलर वीडियो देखते हैं, और यदि आप लोग ऐसे ही देखते रहे तो मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपका सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता, ठीक है, कोई भी नहीं। और आपके लिए आपकी एक सीट पक्की है। सो ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।